नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने गज केसरी का पौधा लेकर आया हूँ। इसके फूल देख लीजिए, पहचान लीजिए, और इसे छोटा गुलमोहर के नाम से भी जाना जाता है। ये सब कलियाँ हैं और ये है पत्ते हैं। दोस्तों, यह पौधा एक झाड़ीनुमा पौधा होता है जो कि काफ़ी दूर तक फैल कर होता है और इसके फूल काफ़ी खूबसूरत केसरिया रंग के होते हैं, इसलिए बहुत सारे लोग इसे गार्डन में या घर आंगन में लगाते हैं गार्डन के खूबसूरती बढ़ाने के लिए। लेकिन वह लोग शायद यह नहीं जानते हैं कि यह एक आयुर्वेदिक औषधि भी है, इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। और ये है इस पौधे की फली, यानी गुलमोहर की फली। यह फली अभी कच्चा है तो हरा है, सूख जाने के बाद काला होगा और इसके अंदर करीबन एक दो तीन चार पाँच करके इस तरह सात बीज या आठ बीज दस बीज तक भी होते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए, यह भी पौधा बहुत प्रसिद्ध पौधा है, इसे बहुत सारे लोग जानते पहचानते हैं क्योंकि अक्सर लोग इसे अपने घर आंगन में लगाते ही लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, यह सूखी हुई फली है। आपने पहले जो देखा वो हरा था, यह सूख चुका है। अब हम इसे तोड़कर देखते हैं कि इसके अंदर बीज कितने हैं। ये देखिए, ये मैंने आपके सामने तोड़ा। ये देखिए, इसके अंदर बीज बहुत कम बीज है, बीज कुछ इस तरह से होते हैं। एक्चुअली यह शायद जल्दी सूख गया होगा, इसलिए इसमें बीज अधिक ना हो सके। तो ये देखिए दोस्तों, ये अंदर का सीन है और ये बाहर का सीन है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। तो आओ दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो हम इसके बारे में कुछ जानकारी हासिल करें कि इसे हम किन रोगों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके पत्ते के अंदर विटामिन सी की मात्रा बहुत ही अधिक होता है, इसलिए अगर फोड़े फुंसी हैं तो आप इसके पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे तो दोस्तों हर एक पौधे के अंदर एक समान ही गुण धर्म होते हैं, लेकिन हमें कोई पौधा नहीं मिलता है तो जो पौधा हमें नज़दीक में मिलता है हम उसका उपयोग करके अपने रोगों को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो आप फूल देख रहे हैं, फूल के भीतर एक फूल है जो छोटा सा फूल है। यह फूल जो है स्टेमिना पावर को बढ़ाने का काम करता है। सिर्फ यह एक फूल जो बीच में है, मैं आपको बीच वाला फूल दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये, ये फूल, इस फूल के भीतर एक फूल है, ये फूल, इस फूल के अंदर केसर के जैसा पावर है, इसलिए इसे गज केसरी के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, इसके बाल भी देखिए कुछ केसर से मिलते जुलते हैं। ये देखिए, अगर इसे तोड़कर डिब्बे में रख लिया जाए तो कोई इसे पकड़ नहीं सकता कि यह केसर नहीं है। देख लीजिए, ये देखिए, इसीलिए इसे गज केसरी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से इस फूल के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिनमें से मैंने आपको कुछ ही फ़ायदे बताया हूँ। फ़िलहाल इस पौधे को आप देख लीजिए, पहचान लीजिए और अपने घर आंगन में लगाइए। इसके महक से भी सर का दर्द ठीक होता है, टेंशन दूर होता है। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.